तो सबसे पहले जो आपको करना होगा कि आपको calculate करना पड़ेगा कि आपको कितने angles और कितने coils चाहिए तो इसके लिए आपको आपका property का जो boundary length है ये जानना बहुत ज़रूरी है अगर आपको आपके property का boundary length आपको नहीं मालूम है तो आप इस link पे click करिए और आपको step by step पता चल जाएगा कि आप इसे कैसे calculate कर सकते हैं फिर उसके बाद में आपको calculate करना पड़ेगा कि आपको कितनी coilों की जरूरत है तो इस chart में आप देख सकते हैं कि based on कौन सा आप coil ले रहे हैं आपको कितने coils की जरूरत होगी इसके अलावा आपको ये भी calculate करना पड़ेगा कि आपको कितने y angles की जरूरत है